एक बार की बात है, यमलोक के सिंहासन पर बैठे हुए यमराज जमीन की तरफ एक बूढ़े मछुआरे के घर को देखकर बोलते हैं।
धरती लोक पर इस मछुआरे का वक्त पूरा हो गया। इसका नाम डायरी में लिखवाना होगा और इसके पापों का हिसाब भी। चित्रगुप्त चित्रगुप्त, कहाँ हो तुम?
यमराज की चिल्लाहट सुनकर मखमली बिस्तर पर झपके ले रहे चित्रगुप्त बड़बड़ाते हुए उठ खड़े होते हैं।
हाँ यमराज जी को भी चैन नहीं है, दो घड़ी विश्राम नहीं करने देते।
तभी यमराज दोबारा से चिल्लाए।
चित्रगुप्त, कहाँ मर गए? आया यमराज जी, आया। यमराज जी ने तो मेरा खून पी रखा है।
चित्रगुप्त मुंह लटकाकर थके हुए से यमराज के पास हाजिर हो गए। तब यमराज जी चित्रगुप्त से बड़ी सख्त लहजे में बोलते हैं।
चित्रगुप्त, यह यमलोक है। क्या तुम्हें स्मरण नहीं कि यमलोक में सोना वर्जित है? हमें दुनिया में कौन जन्म ले रहा है और कौन मरने वाला है, इसका लेखा जोखा इस किताब में लिखना पड़ता है। चलो जल्दी से डायरी खोलो और नाम लिखो।
चित्रगुप्त बड़ी सुस्ती से किताब खोलते हैं। यमराज बताते जाते हैं और चित्रगुप्त लोगों के नाम लिखते जाते हैं। तभी चित्रगुप्त एक बार फिर से थक कर झपकी लेने लगते हैं।
चित्रगुप्त, तुम निद्रा ले रहे हो। मैं तुम्हें इसके लिए दंड दे सकता हूँ। यमराज जी, आप यमराज हैं कि जल्लाद? कृपया करके मुझे कुछ दिन की छुट्टी दे दीजिए। मैं जी भरकर सोना चाहता हूँ। बहुत थक गया हूँ मैं। खामोश! यम है हम। अपने कानपुर नगर के पर्दे खोलकर सुन लो चित्रगुप्त, तुम्हें कोई अवकाश नहीं दिया जाएगा। हम भ्रमण के लिए जा रहे हैं। तुम दुनिया वालों को देखते रहना। यदि किसी की मृत्यु हो तो इस डायरी में लिख देना।
ऐसा बोलकर यमराज अपने भैंसे पर बैठकर टहलने के लिए निकल जाते हैं। तभी चित्रगुप्त पाप पुण्य वाली उस डायरी को खिसियाहट से पटकते हुए बोलते हैं।
सत्यानाश हो ऐसी नौकरी का, जहाँ छुट्टी नहीं मिलती। सारे फसाद की जड़ ये डायरी है। क्यों ना मैं इसे कहीं दूर फेंक दूँ? हम्म इसको पृथ्वी लोक पर फेंक देता हूँ। हम्म।
यमलोक से वो डायरी गिरते हुए एक भव्य मंदिर के बाहर लोगों के चप्पल जूते साफ कर रहे गरीब मोची जीतू के पास आकर गिर जाती है। जीतू 19 साल का एक नौजवान गरीब लड़का था, जिसके कपड़े बेहद पुराने थे, पैरों में चप्पल तक नहीं थी, चेहरा सूखा हुआ था, दुबला पतला शरीर, लंबा कद और गरीबी भरे उसके हालात थे।
इसीलिए उसके अमीर दोस्त उसे फटीचर कहकर चिढ़ाते थे।
आज तो बहुत ही ज़्यादा तेज धूप है, तभी तो जूते चप्पल एकदम तवे के जितने गर्म हो गए हैं, पर इन जूते चप्पलों को साफ़ तो करना ही पड़ेगा।
जीतू के जीवन की रोज की यही कहानी थी। वो रोज सवेरे उठकर मंदिर आता, लोगों के जूते चप्पल साफ़ करता और बदले में मिले हुए पैसों से ही वो रूखा सूखा खाकर अपना गुजारा चलाता था। अभी वो जूते चप्पल साफ़ कर ही रहा था कि तभी उसका अमीर ज़्यादा घमंडी दोस्त अपनी नई नई गाड़ी चमकाता हुआ उसी के पास में आ रुकता है और ठाट से गाड़ी में से नीचे उतरकर अपने महँगे जूते उसके आगे बढ़ा देता है।
चल बे ओ मोची, जूते साफ़ कर।
कुछ पल के लिए जीतू उदासी भरी सूरत से उसे देखने लगा तो वो धोस जमा कर बोला।
क्या बे मोची, देख क्या रहा है? पॉलिश मार जूतों पर।
जीतू ने खुशी खुशी जूते पॉलिश कर दिए और मुस्कुराकर मिठास भरे लहजे में बोला।
अरे विराट, तू तो एकदम फिल्मी हीरो के जैसे सुंदर लग रहा है मेरे दोस्त। हाँ, अरे तो मैं किसी हीरो से कम थोड़ी हूँ, मेरे पिता के पास बहुत पैसा है। वैसे कल तो तेरा जन्मदिन है ना जीतू? कल तेरा जन्मदिन है, पार्टी तो बनती है। बोल, पार्टी शार्टी तो देगा? आखिर तू मेरा स्कूल का दोस्त है।
ये सुनकर गरीब मोची जीतू की आँखों से आँसू झलक गए, क्योंकि दुनिया में उसके आगे पीछे कोई नहीं था। पहली बार जब विराट ने दोस्त पुकारा तो उसने भर आए मन से कहा।
हाँ हाँ दोस्त, मैं पार्टी दूँगा, तुम कल बस मेरे घर आ जाना। देख ले, पक्का, मेरे सारे दोस्त भी आएँगे। अच्छा सुन, बढ़िया वाला केक मंगवाना और नाक मत कटवा दियो मेरी। चल, कल मिलते हैं।
इसके बाद जीतू जल्दी जल्दी जूते साफ़ करके मंदिर के पंडित के पास जाता है।
पंडित जी, मैंने सारे जूते चप्पल साफ़ कर दिए, मुझे पैसे दे दीजिए, कल मेरा जन्मदिन भी है।
ऐसा कहने के पीछे जीतू के मन में आशा लगी हुई थी कि पंडित जी शायद जन्मदिन के लिए थोड़े पैसे ज़्यादा देंगे, पर पंडित जी ने उसकी दशा पर जरा भी तरस नहीं खाया और दस रुपए से एक आना भी ज़्यादा ना दिया।
ये ले, चल अब दफ़ा हो। अ, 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 पंडित जी, कल मेरा जन्मदिन है, मेरे सारे मित्रगण मेरे घर पर दावत के लिए आने वाले हैं, थोड़े ज़्यादा पैसे दे दीजिए।
पंडित जी उसे दुत्कारते हुए बोले,
ज़्यादा फरमाइश मत कर, चला जा यहाँ से, वरना ये दस रुपए भी छीन लूँगा। हाँ।
हताश मन से जीतू आँखों में आँसू ले मंदिर की सीढ़ियाँ उतरने लगा। तभी चित्रगुप्त की चमचमाती हुई किताब उसे गिरी हुई दिखती है, जिसे वो झट से उठा लेता है।
ये कैसी किताब है? देखने में तो काफ़ी पुरानी लगती है। इस किताब को अपने घर ले जाता हूँ। भगवान के मंदिर से मिला है, यही मेरे जन्मदिन का तोहफा होगा। हम्म।
ऐसा कहकर वो भोले मन से किताब को घर ले आता है, लेकिन उसे अपने जन्मदिन की चिंता सता रही थी।
वो अपने दोस्तों को क्या खिलाएगा?
मैंने अपने दोस्तों को बोल तो दिया, मगर मेरे पास तो एक रुपया भी नहीं है। केक कहाँ से लाऊँगा?
ऐसा बोलते हुए उसकी आँखों से टप टप आँसू गिरने लगते हैं। मन शांत करने के लिए वो किताब खोलकर एक पन्ने में अपनी इच्छा लिखता है, जिसमें लिखा होता है कि काश मुझे केक मिल जाए। तभी एक चमत्कार होता है और सुंदर सा केक उसके सामने आ जाता है। केक देखकर जीतू फूले नहीं समाता।
अरे, ये केक कहाँ से आ गया?
तभी जीतू का ध्यान किताब के लिखे शब्दों पर जाता है।
हाँ, मैंने इस किताब के पन्ने पर लिखा कि मुझे केक चाहिए तो केक मिल गया। मतलब ये कोई जादुई किताब है। हम्म।
ये जानने के लिए जीतू ने एक और इच्छा किताब में लिखी और अपने लिए कपड़े और घर के लिए ढेर सारा अनाज मांगा तो उसकी वो लालसा भी पूरी हो गई। देखते देखते चमचमाते नए कपड़े आ गए और उसका पूरा घर अनाज की वस्तुओं से भर गया।
अरे वाह, ये डायरी तो बहुत ही अनोखी है। अब मैं कल अपने दोस्तों को जन्मदिन की दावत दे सकता हूँ, लेकिन मेरी झोपड़ी तो बहुत ही टूटी फूटी है। मुझे एक घर भी चाहिए। हम्म।
जीतू ने जैसे घर मांगा तो उसकी पूरी झोपड़ी एक खूबसूरत रोशनी से भर गई और देखते ही देखते कुछ पलों में उसकी फूस की झोपड़ी बड़े घर में बदल गई।
आज तो इस गरीब मोची की खिल्ली उड़ने वाली है। <laughs> हमको पार्टी देगा।
जैसे जैसे सब अंदर गए तो बड़ा सा केक और तरह तरह का लजीज खाना परोसा हुआ देखकर हक्का बक्का हो गए। तब चिराग और रॉकी ने बधाई दी।
जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई हो जीतू। हाँ जीतू, जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई हो।
जीतू ने खुशी से केक काटा, सबने जमकर दावत खाई, लेकिन विराट तो अंदर ही अंदर जला बुना जा रहा था।
ये इस गरीब भिखमंगे के पास इतने पैसे कहाँ से आ गए? हम्म?
तभी एक साजिश रचते हुए विराट ने कहा,
अबे ओ मोची, मुझे ये घर का घास फूस नहीं खाना। पार्टी देनी है तो चलकर रेस्टोरेंट में दे।
सब कोई रेस्टोरेंट में आ गए। उधर दूसरी तरफ़ यमपुरी में अलग ही माहौल छाया हुआ था।
आखिर वो डायरी कहाँ है चित्रगुप्त?
यमराज के बार बार सवाल करने पर चित्रगुप्त के पसीने छूटने लगे।
आ, आ, हो सकता है यमराज जी कहीं रखी हो।
तो ढूंढो चित्रगुप्त। आज के दिन इस दुनिया में जो कुछ भी घटा है, हमें उसे डायरी में लिखना है। चित्रगुप्त, कहीं तुम हमसे कुछ छुपा तो नहीं रहे? तुम्हारी सूरत देखकर हमें संदेह हो रहा है।
आ, आ, वो वो यमराज जी आ, बात ऐसी है कि डायरी धरती पर गिर गई है। मुझे क्षमा कर दीजिए प्रभु।
तुम इतनी बड़ी मूर्खता कैसे कर सकते हो चित्रगुप्त? अगर वो डायरी किसी दुष्ट मनुष्य के हाथ लग गई तो संसार का विनाश हो जाएगा। जाओ और ढूंढो उसे।
यमराज के दिए आदेश पर चित्रगुप्त यमपुरी से धरती लोक पर आ जाते हैं। तो वहीं दूसरी तरफ़ रेस्टोरेंट में खाना ऑर्डर करके पैसे देने के लिए जीतू डायरी लेकर पेड़ के पास आ जाता है।
इससे पहले कि कोई मुझे देख ले, मैं जादुई डायरी से पैसे मांग लेता हूँ। हम्म।
तभी डायरी के अंदर से पैसे निकलने लगते हैं, जिसे दूर से छुपकर जीतू का घमंडी दोस्त विराट देख लेता है।
अच्छा तो ये मामला है। हम्म।
विराट पीछे से जाकर जीतू के हाथ से डायरी छीन लेता है और उसे पेड़ से बाँध देता है।
सही चीज़ सही जगह पर आ ही जाती है। <laughs> अब तू जाकर ज़िंदगी भर लोगों के जूते चप्पल साफ़ करता रहियो मोची। कोई मुझे खोलो, मेरी मदद करो मदद करो।
तभी वहाँ से गुजर रहे चित्रगुप्त जीतू की आवाज़ सुनकर रुक जाते हैं और उसे खोलते हैं। चित्रगुप्त को देखकर जीतू पहचान लेता है और डर कर कहता है।
चित्रगुप्त आपको यमराज ने भेजा है ना मुझको लाने के लिए?
अरे डरो नहीं पुत्र, यमराज ने मुझे तुम्हें लेने के लिए नहीं भेजा। वो मेरी मूर्खता से एक महत्वपूर्ण डायरी खो गई है। मैं उसे ढूँढने आया हूँ। क्या तुम मेरी मदद करोगे?
इतने के बाद जीतू सब कुछ समझ जाता है और चित्रगुप्त को शुरू से लेकर अंत तक सब कुछ बताता है।
यह तो बहुत ही बुरा समाचार है। हमें उस दुष्ट के हाथों से कैसे भी करके वो डायरी लेनी होगी। मैं उसके साथ ऐसा छल रचूँगा कि उसे पता ही नहीं चलेगा कि मैं चित्रगुप्त हूँ।
चित्रगुप्त जीतू का भेस बदलकर विराट के पास प्रकट होते हैं तो वो किताब में लिखता है।
इस मोची को खूब मारो।
लेकिन वो देखता है कि चित्रगुप्त पर कोई असर नहीं पड़ा।
हाँ, इस पर तो कोई असर ही नहीं हो रहा। इस पर पत्थर मारो।
लेकिन उसका ये लिखा भी पूरा नहीं होता तो मूर्खों के समान विराट गुस्सा दिखाता है। वो डायरी को ऊपर उछाल देता है। चित्रगुप्त के पास वो डायरी लौट आती है, जिसके बाद वो असली रूप में आकर विराट को नमक का पुतला बना देते हैं और जीतू के खरे सीधे मददगार स्वभाव के बदले में उसे वरदान देते हैं।
हे सीधे मन वाले मनुष्य, तुमने इस पुस्तक को पाने में मेरी बहुत मदद करी है, इसीलिए मैं इस डायरी का एक पन्ना तुम्हें देता हूँ। तुम इससे जो भी मनोरथ चाहोगे इस पर लिख देना और वो पूरा हो जाएगा। हम्म।
इसके बाद चित्रगुप्त यमपुरी लौट जाते हैं और जीतू उनसे अपने लिए एक फूलों की बगिया की इच्छा करता है। देखते ही देखते उसका ये ख्वाब पूर्ण हो जाता है और उसकी झोपड़ी के बाहर रंग बिरंगे फूलों का बगीचा बन जाता है, जहाँ के फूल कभी नहीं मुरझाते थे। और अब जीतू मोची का काम छोड़कर मंदिर के बाहर फूलों की माला बेचने लगता है। जादुई फूलों की माला बहुत ही सुगंधित होने की वजह से वो खूब बिकती थी, जिससे अब बहुत जल्दी जीतू धनवान बन जाता है। तो।